1964 से लेखन प्रारंब करने वाली म्रदुला सिन्हा की 1956 से प्रारंब हुई लेखनी की यात्रा कभी रुखती कभी थमती रही 1977 में पहली कहानी कादंबनी पत्रिका में छपी तब से लेखनी भी सक्रिय हो गई विभन विधाओं में लिखती रही गाउं गरीब की कहानिया है तो राजघरानों की भी राधा की कहानी है तो रजिया और मेरी की भी है लेखनी ने सीता सावित्री मंदोदरी के जीवन को खंगाला है उनमें से आधुनिक बेटियों के लिए जीवन संबल ढूंडा है तो जल थल और नभ पर पाउं रख रही आज की ओजस्विनियों की गाथाएं भी है लोक संसकारों और लोक साहित्य में इस्तरी की शक्ती सामर्थ ढूंती लेखनी उनमें भारतिय संसकती के अथाहस उत्रपा कर धन्य हुई है लेखी का अपनी जीवन यात्रा पकडंडी से प्रारंभ कर गोवा के राजभवन में पहुची और राजजिपाल रही अब उनका कारिकाल समाप्त हो चुका है मृधुला सिन्हा अखिल भारतिय महिला साहित्य समागम में पधार कर साहित्य विशय पर अपने विचार रखेंगी